क्या 100-200 करोड़ का बजट, एक हिट फॉर्मूला, एक सुपरस्टार, अच्छी स्क्रिप्ट, शानदार प्रमोशनल स्ट्रेटजीज के ऊपर भी भारी है फिल्मों का एक review? जी हाँ, फिल्मों के review को लेकर एक डायरेक्टर ने बड़ी बात कही है। इंडस्ट्री में काम करने वाले डायरेक्टर का कहना है कि यूट्यूब पर ये जो रिव्यूज़ होते हैं इन्हें सबसे पहले बंद करना चाहिए, इन रिव्यूज़ पर BAN लगाना चाहिए क्योंकि ये रिव्यूज़ जो है फिल्मों को ख़राब करते हैं। हमने पिछले कुछ समय में देखा है कि कई बड़ी फिल्में आई हैं जिनको शानदार तरीके से प्रमोट किया है, बावजूद उसके ये फिल्में FLOP रही हैं। अब इन्हीं फिल्मों के FLOP होने का कारण एक डायरेक्टर ने यूट्यूब रिव्यूज़ को बताया है। इस डायरेक्टर का कहना है कि ये जो यूट्यूब के रिव्यूज़ है ये रिलायबल नहीं है क्योंकि ये लोग पैसों पर काम करते हैं। इन लोगों का कोटेशन बना रहता है, जिस भी film का अच्छा review देना होता है ये अपने पेमेंट की लिस्ट भेज देते हैं और उस हिसाब से review करते हैं। मैंने तो ऐसे भी review करने वालों के बारे में सुना है जो दो-दो लाख रुपए देकर एक अच्छा ट्वीट आपकी film के लिए करते हैं। इस डायरेक्टर का कहना है कि रिव्यूज़ करना इन दिनों एक धंधा बन गया है। प्रोड्यूसर से पैसा निकलवाने के लिए ये लोग धमकी भी देते हैं कि अगर हमें पैसा नहीं दिया तो हम तुम्हारी film का नेगेटिव review करेंगे। सिर्फ यूट्यूब review से नहीं बल्कि पब्लिक ओपिनियन से भी इस डायरेक्टर ने आपत्ति जताई है और इसने कहा है कि ये लोग जो थिएटर के बाहर जाकर लोगों से सवाल पूछते हैं film कैसी लगी, ये भी बंद करना चाहिए। थिएटर ओनर्स को ऐसी चीज़ अपने थिएटर के बाउंड्रीज में करवाना बंद कर देना चाहिए। डायरेक्टर का कहना है कि ये यूट्यूबर्स बस अपने पैसे के बारे में सोचते हैं और इसके लिए ये करोड़ों के बजट से बनी फिल्मों तक को खराब कह देते हैं। इस डायरेक्टर ने आगे बढ़ते हुए ये भी कहा कि इन्होंने प्रोड्यूसर्स से और थिएटर ओनर से रिक्वेस्ट की है कि इन यूट्यूबर्स को review करने से BAN करें। ये डायरेक्टर है रोशन एंड्रयूज, जो कि मलयालम फिल्मों के डायरेक्टर हैं। इन्होंने कुछ समय पहले सैटरडे नाइट्स करके film बनाई थी और इस film ने एवरेज बिजनेस किया था और उसी के बारे में बात करते हुए डायरेक्टर ने यूट्यूब रिव्यूज़ को ख़राब बताया है। अब इस पूरी चीज़ में सोचने वाली बात यह है कि जो लोग थिएटर में film देखने गए हैं और देख के आने के बाद वो अपना review देते हैं, तो क्या वो review भी झूठा है? क्या वो review भी फेक है? क्या वो review भी पैसों से ख़रीदा हुआ है? ये बहुत बड़ा सवाल है। क्या अब फिल्म मेकर्स को अपने प्रोडक्ट पर, अपनी कहानी पर विश्वास नहीं रहा कि वो अब यूट्यूब रिव्यूज़ तक गिरने लगे हैं और कहने लगे हैं कि इन्हें बंद करवाओ?